हाई फ्रेंड्स मुझे बहुत सप्राइज हुआ कल एक दो कॉल आई मेरे पास बहुत सारे लोगों हमारे फ्रेंड्स को ये मालूमी नहीं है कि हम आल ओवर इंडिया फ्रेंचाइज अपनी दे रहे हैं तो फ्रेंड्स इसलिए ये बहुत एबरियंसी वीडियो शूट किया हमने कि आप हमारे साथ जुड़ कर एक अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हो हमारे ओन ब्राइज पॉड़क्ट्स, एक्सेसरी, सप्लिमेंट, सब कुछ आप घर बैठे सेल कर सकते हो बस आपको करना क्या है, दीचे नीचे दी हुए नंबर पर आप कॉंटेक कीजिए मैं फ्रेंड्स, आपको जो भी इंफरमेशन चाहिए सारी इंफरमेशन आपको इस नंबर पर मिल जाएगी मैं फ्रेंड्स, और फॉर अनदर आप जानते हो हमारा वीडियो डॉक के हर एक टॉपिक के ऊपर भगवाना करें अगर आपके डॉक को कोई भी प्रॉबलम है तो हमारा एप डाउनलोड कीजिए, वहां पर एपक्यू प्रेंड तो प्लीज हमारा चैनल भी सस्क्राइब कीजिए और हमारा वीडियो जारा ज्यारा शेर कीजिए मैं फ्रेंड फिर वह उन्होंने बावने बन वाई इसमें बारा तरह की वहां स्प्रिंग वाटर सोथ है सोथ है सोथ होजी ना यह यह दर्वाजे के अंदर आप इसे स्टेप बाई स्टेप मीचे है और मीचे साथ-ससतर फिट गारी रही है बहुत अच्छा हो है सरोबर नी बढ़े है जड़ा वो दी गाले कार तो पहले न्यू सीडिया है फिर यह दर है ट्रेंगिल बने में पर बीच में कुआ है तो बाबा ने लोगों ने उसमाने मे बाबा से कहा कि बाबा हमने का पानी धीते सब हराण हो जाता थायम फूल पलयस न довी बाबा ने उन्से काई तुमें काम करो इधर यह था है राफ नाप यह दूज मील जाता है जह हूं कंदर की आता है गयासी तूखलग गयासी नामके दो बाक्षा वह गयासी द 인hauptन diffic का वादर इनला, पाबा फारिद की बीवी इनकी बेटी थी फल की तो यह बाइगा सुलता था अ बाबा से तगलग आ बाद फोड जो है उन दिनों में बन रहा है तो बाबा आम नेड़र बाबान निजाम दिन वुर्हां है कि पोच्छा किवङ है। तो उसको गुस्सा आगिया, उसका अबर्दार कल से कोई आदमी उधर नहीं जाएगा, और उसमाने में सारा काम चिराग से वाता था, तो तेल बन कर दियाता हूँ, ना तेल होगा, ना चिराग जलेगा, ना तुम काम करोगे, ये बात बाबा निदाम दिन उजिसाब से कही बाबा ने कहा कि अच्छा एक काम करो, उनसे नसीत दिन रोशन चिराग दिली से दिया लो उसके अंदर पानी भरो, अब भरने के पाद आपने उसके दूआ दी, जैसे दूआ की वो चिराग जलेगा, इसलिए उनका टाइटिल हुआ है, रोशन चिराग, जिराग दिली उस सब मानते हैं, सब मानते हैं, सब मानते हैं, और क्या बैलोहे को वाली बात है, साब शक्ति को कौन लोगों मना करेगा, तो अब यह हुआ को जहां बाबा ने यह दूआ दिया, इसके अंदर जो है, पारा तरह की सोते हैं, स्प्रिंग वाटर है, मीठा, नमकीन, सॉल्ट है, करोशीन है, यह सब है, लेकिन आज तर इतनी दफा खाली हुई, लेकिन कम्प्लीट नहीं हुए, तोड़ नहीं सके, जितना पानी निकालते हैं, उससे दुगना भर जाता है, एक इतनी मोटी सोत है, मीठी बहुत है, जो कहते हैं, वो यह निचुरल वाटर, जो कहते हैं, इस बावली की वो बात कर रहते हैं, यहां बारा परकार का अलग अलग पानी, और इसकी वो तब जब हजरत जी ने बनवाया था, बेच में ही रोकना पड़ा, इसको, वाह कितब के राजा ने वो बातरों ने पूरी बता दी है, कि क्यों, वो तब तेल बंद कर दिया था, और दिया पानी से जला था, तो यह आप देखो, कितना वित्तर पानी है, और बारा परकार का अलग पानी है, और इसमें एक धार है, यह मीठी है, वहां हमें बताया गया 185 slips है यह आगए कज़ दर्वार है बाबा निजम्दीन उलियो साभ आर आहीं है दूसरा दर्वार आहा पाबा अमीर कुछर का अमीर उलियो जो है बाबा निजम्दिन उलियो साहभ का अब बाबा निजाम साब के गुरु जो है बाबा फरीद है बहाँ पंजाब में पाकिसान के अंदर है पाकवटन के अंदर है और बाबा फरीद के गुरु जो है वो यहाँ पर दिल्ली में महरौली के अंदर है खाजा बक्तियार खाकी और महरौली वालों के जो गुरु है व दिन रहाना से माता है। इनको 800 साल हो गए अब ये बाबान निजामदिन उल्यसाद का 804 मान जनम दिन हुआ थार। तो अब इनका जो उर्ष होगा इस डेथ अनिवर्सरी वो 25 दिसंबर को होगा यह मदब 25 दिसंबर यह दो एक न दो 2018 में अब रही बाद बाबा निजामदिन और लिसाब जो है इनका जनम जो है यह तो बदाईयू में हुआ था लेकिन यह ग्यान वगरा हासिल करके अपनी और सिस्टर के साथ यहां पर देली में आए और यहां आने के बाद इस जगह जो आप बैटे हैं इसका हिस्ट्री में पुराना नाम जो है गयासपूर है गयासपूर गयासओदीन बल्वन ने इसको आबाद किया था लेकिन जब बाबा निजामदिन और लिसाब यहां पर सूफियों का एक विचार है एक आइडियोलोजी है और वो जो है आइडियोलोजी यह है कि वर्शिप अफ गौड एंड सर्व दपीपल दो चीजे हैं सूफियों की लाइफ के अंदर जो आपको हर जगा मिलेगी एक तो उपर वाले की प्रे करना प्रात्व वो तुसर्व कि अगरा जो है किसी भी धर्म का किसी सुसाइटी का और यही वज़े है कि आज बाबा को साथ सो आट सो साल हो गाए हर धर्म के लोग यहां पर आते हैं और यहां आने के बाद क्या है सबसे बड़ी बाद यह कि उन्हीं मन्नत और मुरादे अब भामनाय पूरी होती अगर नहीं होती हो तो कोई भी नहीं है सी दी सी भी अधारण है आपको दूसरी अधारण तर्वाबार है और जर्वार्ट के बहुत था वो कौन था बाबर का बेटा था और अकबर राज्य की उसने रखी बुनिया रखी उसके परिवार ने 300 साल हिंदुस्तान में राज क लेकिन क्या है इन दोनों में फर्थ क्या है कि आज भी उन जैसे बाद्शा जो है ना इन जैसे बाद्शा बाबा की दर्बार में आते हैं इनकी लाइफ यह है कि यह कभी किसी बाद्शा से नहीं मिले लोग बाद्शा इन से मिलना चाहते थे तो बाबा का एक बहुत मशूर कहावत थी कि अगर बादशाह हम से मिलने आएगा हमारे खानखा में आएगा तो एक रास्ते से बादशाह आएगा दूसरे रास्ते से फखीर चला जाएगा और यह बहुत बड़ी एक उसकी बात है इतिहास की बात है परना दुनिया तो चाहती है कि हम बड़े बड़े बादशाहों से और नेताहों से मिलें लेकिन यहां महाई यहां कहानी दूसरी है अब रही बात यह कि बाबा का क्या चीज़ थी कि शुरू में बाबा निजाम्यों साब की बहुत फकीराना जिंदीगी थी बाबा के पास इतने पैसे भी नहीं होते थे कि एक कुर्ता एक महीने तक पहने रहे जब बाबा का राई बढ़ती रही तो उसके बाद क्या हुआ कि एक टाइम ऐसा आया है कि बाबा के पास हर आने वाला जो है बाबा का लंगर जो है बहुत मशूर था और उसे मतला एठानिटिक बुक्स में ये बात लिखी है कि बाबा के लंगर खाने में तकरीमां बाइस लाग आदमी रोजाना खाना खाते थे लोग यह नहीं मानते यकीन ने करते कि साब इतनी तो जनसंग्या भी नहीं थी दिल्ली की दिल्ली की जनसंग्य की बात नहीं है बात यह है कि दुनिया के कोने कोने से लोग यहां आते थे बाबा का जब शोरत होई तंका पिटा तो दुनिया कोने कोने से लोग आते थे हर आदमी अपने अपने तरीखे से आजमाता था देखता था और तीसरी बात यह बड़े बड़े राजा महरा राजाओं के लड़के, लड़किया बहुए जो है वह बाबा के बास आती थी और बाबा को आजमाती थी यह, बाबा को अपनी तरह से कुछ योगदान देना चाहती थी, मना करते थे बाबा, भाई हमें तुम्हारी योगदान की दुरुवत नहीं थी, तुम आओ, हमारी यहां बाबा के लंगदर बंडार यह बैठके खाओ, तो वो शर्माती थी, तो क् आम पब्लिक को तो दे दिया है, लेकिन बादशाओं के जो राइल फैमिली के लोग थे उनकी इंसर्ट थी, बेज़ती थी, तो वो नहीं लेते थे, तो चेलो ने बाबा से का कि उदूर ऐसी ऐसी बात है, वो तो खुद धनी आत्मी है, वो आप से पैसे लेना है, पसंद करते हैं, बाबा ने का अच्छा एक काम करना, कि आपके जो आदमी आएं, जो भी राइल फैमिली के लोग आएं, उनके खाने के बर्तन के नीचे एक इशर्फी रख देना, खाते जाएं, छुपके से उठा के लेते जाएं, और यहीं हुआ, यहीं हुआ, यहीं हुआ, कि लेने में उनका पैसे देने में छिरम आती थी, अब वो खाया, उनके नीचे आशर्फी रख दी, खोठा के लेता है, दूसरी बात यह, कि बाबा का एक चाइम ऐसा आया, कि बाबा के जो घोड़ों के अस्टबल होते न, अस्टबल जहां घोड़े बनते हैं, वहां के अस् उश्रम नहीं आती हैं, ऐसे ही, कि आप उश्रम नहीं आती है, अब सोना इस तरीशे से वो लगाते हैं, अस्टबल में लगाते हैं, जोने घोड़ों के दंदीरे बगरा यह सब सोने की हैं, और यह आपके ओपर अच्छा नहीं लगता, पकीरी के ओपर धबा है, तो बाब आपने से हुए, ऐसी बाद बताई कि मर्द के लिए, फ़कीरी लाइन के अंदर सोना पहनना हराम है, सोना जो है, और मर्द के लिए सिर्फ चांदी है, तो उस जमाने में भी लोग ऐसे थे, अच्छा फिर एक बात यह है, यह भी अथांटिक बुक्स में लिखावा है, बा के अंद्गार के सो साल बाद, सो साल तक, दिल् ensuring के लोगों ने तीन चीज़ों से तोबह की थी, और वो तीन चीज़े के आदमी शराब, जिना, मुस्ञा सेक्स और तीसरा जूट, कहलें यह दूनुंचों चीज़ों में आफ तो पैसा खर्स होता है शुराब मैं और उसकं एक आदमी पचेट जूट बोलता है लेकिन जो जूट बोलते थे ते अगर हम जूट बोलेंगे वाबब को चिया मूः दिखाएंगे और यही उता था ऐक आदमी आया बाबा के लिए धूट बोलकर और आने के बाद वह जैसे भार वार बैठने लगा ऑबपार ने कहां के ध तो यह ग्यान की बात है, असल बात यह है, और दूसरी बात है, जितने मी खाली यह बाबा की बात नहीं, अजमेर वाले हैं, खाज़ा गरीब नमाता, उनका क्या था, जो आदमी उनके पाद पात, ने बैट चाला बैट जाता था, उनका चेला बहुता था, मुरीद मन जाता था ये फेस रीडिंग की बात होती है जो आदमी छक्तिशालिक होता है ग्यानिक होता है जो इन लोग की जो मिसाल है वो ऐसी है कि जो फलदाद दरख्त होते हैं उनकी टहनियां हमेशे जुगी रहती है जो खाली टेनिय होती है न वाबा में होड़ती है तो वह वाली बात है जो अच्छा लोग जो है बाबा को आजमाते थे आनके देखा करते थे कि बाइचाहों ने 20 लाग आदमे खाना ख्लाना कोई आसान नहीं है साबा और क्या हुआ कि साथ बादशाहों ने बाबा निजाम नियुक्त साब की लाइव देखी है साथ बादशाहों ने और उन में से खुछ बादशाह ऐसे थे जो जलते थे क्यों जलते थे क्यों जलते थे क्यों टर था कही हमारी हुकुमत एक आदमी है वो शक्तिशाली होते जा रहा कहीं ऐसा नहीं हो कि हमारी हुकुमत खतम करते हैं तो ये उनके दिमाग में ये बात आई हैं तो वो उनको आजमाते थे और जो समझदार थे इंटेलेक्ट चलते वो जानते थे इनकी दूआ लो अपना हिसाब सही रहे है असल बात यह है तो अब आप यह देखिया अलाव बिन खिल्जी जो है बहुत जवर्दात है रूलर्स हुआ है और उसका यह था कि वो जाहिल था पड़ा लेने का अंगुट अच्छा लेकिन उसका एड्मिनिस्टेशन जो है इतना जवर्दा पूरे इशिया में उसकी उधारण नहीं मिलता और वो क्या था कि उसने राशन की सामान की दुकान गिवर्द दां मकरर कर दिया मंणोर्ब बहुत दाल इतने भाव इसके बाद वह उगाने के लिए क्लियं क्लिया तो इसlawاد नहीं कि बुलाके को पैसे कर दिया बताओं क्या हुआ खाटिय दुकंदार का मास काट लिया दो चार को ऐसी सदा मिली सब्सभी होगा बात यह नहां तेगिए उसनों प्लिद्द खुलिए कि वह फश्वानिष्मेंट जो है क्या है यहा है आदमी को जराहिम करता है आगर शौर मिल जाये आपको एक चोटा समय जुरू दीजिए कि 25 तरीक को जो इनकी आद्ट एनिवर्सरी को लोग जहां पर आई है जुरू प्लीस आज कल तो रोजा नहीं है इतनी प्लीपी आप साथ सो पंदरवा उर्स कहना 25 दिसंबर को आपके यहां साल में दो मेले होते हैं दो उर्स होते हैं एक बाबा अमीर खुसरो का मीठी इद के 15 दिन के बाद होता है और बाबा निजाम दिनरय उत्वाह अगले महिने में आसल में यहां जितने फंच्छन होते हैं सब मून कलेंडर के हिसादे होते हैं क्यषके खेंशो है 25 दिसंबर को बाबा निजाम दिन Corneliaan की उसके अंदर क्या होता है कि लोग आते हैं एक खास थाइम होता है उसका isches नदर परशाट दे के आते हैं यहां लागत धुआ होती यह थासत के लिए था होती है बस और क्या खवाली वगरा होती है क्योंकि बाबा का तालुग जो है चिष्टिया डैनिस्टी से है चिष्टिया अजमेर वाले जो हैं वो भी चिष्टिया है यह यह सब चिष्टिया है चिष्टिया के अंदर दो चीज़ है चिस्टिया खांदान में दो चीज़े हैं एक तो खाना और दूसरा खवाली खाना तो वैसे भी हर धरम के अंदर अच्छा वो माना जाता है कोई भी हो ये तो तमाम दुनिया के बड़े बड़े इंटेलेक्चियल और सूफी संथ इस बात को मानते हैं कोई भी आदमी हो हंदू हो मुसल्मान हो किरिश्चांद हो साहब क्यों कोई आदमी अब आप देखे ना एक आदमी है अप टूडे है हमारी है तो बाबा ने ये बात बताई है कि अगर कोई आदमी घोड़े पे सवार होके आपके घर में आए और आपसे सवाल करें काव उसको रिफ्यूज मत करो क्यों आपको अंदर की शक्सी नहीं मालूब ना तो किस कंडिशन में उसके साथ क्या एक्सिटन हुआ है क्या बात होगी है लोड़े पे आने का मिला भी है कि पैसे वाला होगी है आदमी देखता है कि वो अप्टूटएट है यह है लेकिन वो जो इस तरह का काम कर रहा है वो क्यों कर रहा है कोई ना कोई मजबूरी वाली का लिए किस रूप में है वो किसी को नहीं मालिए यह गर्णा साम मैंने पड़ी है उसमें दो एक तो कभीर दास के दूसरे बाबा फरीद के यह जो है और बाबा फरीद जो है वो इनके गुरू है अब कर दो गेलाकर यह किसे बीस हैं तुल लाकर फिर एक ही हो जाता है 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 और ऑब के असल बात यह है जितने भी धरम है, सब इंसानियत के ओपर मानमता के ओपर जोर देते हैं, असल चीज क्या है, लेकिन और जा मानमता है, भई देखिये, मैं भी इंसान हूँ, आप खुछ भी खाते हैं, आप बिजिटेरियन खाते हैं, मैं नोनवेच खाता हूं, फुछ भू नहीं है, किजी क सबसे फासले फासले पर दूसेर डफना Yaak, वह कहिए, लोरे मतना के फासले जो दुछ सेarे इसे फासले एपहतु हुआए, लोघ खात। जैसे नहीं पारिट नियादे व्हों को पता दियाता है चब उनको बनाधु कर दिखना एक आड़ा हो तक स्पना एक भूआ नियु अगया है कि अधिकिग अधिक घए together अधिक माध्या के बहुता है। जब दुग अधिक जोगे जाते हैं जैसे उन्होंने आमीन कहा कि उन्हों पर हात पेरना और राइट साइट पर देखा तो उन्हों देखा है महमद साब आए में तो एक्डम हात पर खूल गए सब उन्होंने पाइट हुए महमद साब के बाबा निजाम नुशाब ने क्या किया वह मिठी को तो इससे आम पप्लिक को फाइदा हो उन्होंने तरी दर्वादा बनाया उसको जन्नती दर्वादा कहता है जन्नती दर्वादा और महाँ पर जो इट रकी ना उस इट रकी है हर इट के उपर एक भुली पुरान पुटा किया एक अधिर आप नहीं आप नहीं आपने यह नारा लगा यार अल्ला मुहमद चार यार लोग जो है ना इसमें कन्फिज होते हैं ला मुहमद चार यार जा बयूप पुतफरिए तो क्यों नहीं बाबा निजामियुक साथ प्रच में ने यह चार नहीं यह यह चार नहीं वो चार उख हमें कि मुहमद साथ के बाथ जो बाधे इनकी गंदी पर बैटे तबाट लोग इसी में कन्फिर होते हैं आप मुहमद साभ निए ने आप कर बीई को ए सीडियर सी पासरे चार याड ए महम्मद साहब के जो चार यार थे उनका नम लिया उनके बाद फिर यह कहा हाजी जो है घौरीब निमाज के दादा पी रहे ऑजी खाजा खाजा घृआ को निया खाजा ँ्समान हर्मनि जो है आप देखिए ना अब देखें नशिया गरीवनी नमाद गरीवनेमाद के दादा गरू हाजे शरीफ घंदनि से चार्ट यह उनका और महम्म questiबवाद का जो ly 00 related सिरी दादा पीर के नाम के साथ है अब ये ख़वाल है बाद ये सभे लिए थी आदमिसाना द्रहने जर्षिट और किसी ने यह नहीं कहा कि दूसरे की हत्या करो चाहिए इन लोगे का बताईये आप ये स्वियुक्षा क्या हुआ है कि इंसान हर आद्मि इस तो अपने से उपर को दिखता है उसके अपने से नीचे को नहीं दिखता है अब वो कैसे नीचे वो देखता है, सबसे पहली बात है, फिजिकली आदमी, आप फिट है, हाथ पैर लगाया, आप ना बिलाइंड है, ना लंगड़े है, हैंडीकेप में है, पूछी ना, यहाँ आप एक ऐसे हैंडीकेप है, आप देखेंगे ना, बगार चाहे आप उनको सबसे देखेंगे, जो बिलाइंड में है, उसके लिए क्या है, उसके लिए यह संसार बेकार है, जब आख उसे नदर ही नहीं आ रहा, आप जाए बाहर जाए रात के टैम, फुट पार लोग सो रहा है, उनके बाद ना कोई चादरा है, आपके पास ठैकिट है, कपड़े है है, है वे क्यान मकान है, घर है, इसी है, सब कुछ है, उनके बास क्या रहा है, वो भी तो इंसान है, वो तो ऐसे भी लोग है कि जो भूक है रहते हैं, बाबा निजाम जुने अले साभ ने साब ने इस लिए लंगर जो था भंडार आप और रहता है, आपर आप देखे उतर या उसी के ब्राबर में बाबा की खानका है वे खानका जो है उससे लगे पहता था तो एक बुड़िया थी वो आई आने के बाद मुरू स्य क्योंकि बाबा मैं दिना का पानी पीती हूँ और खाना हसम हो जाता है लेहाद मुझे भूग लगती है मैं क्या को बाबा की आखों में आसु आ गए बाबा ने का जब तक हम जिन्दा हैं तो मैं यहां से लंगर यहां से बिलेगा तुम यहां से लोके जाना आदमी के सूच की बात है कि बता यहां बहुत अच्छा पें सम झाल बता है